अब हम अगला रूपांतरण देखते हैं मैकेनिकल ENERGY का इलेक्ट्रिकल ENERGY में, यानी कि यांत्रिक ऊर्जा का विद्युत ऊर्जा में। अच्छा बच्चों, मुझे एक ऐसे उपकरण का नाम बताओ जो कि यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। इसे हम इलेक्ट्रिक जनरेटर के नाम से जानते हैं, जो कि विद्युत को जनरेट करता है या प्रोड्यूस करता है। एक्चुअली ये विद्युत को प्रोड्यूस नहीं करता, ये यांत्रिक ऊर्जा को विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट करता है। इस जनरेटर के अंदर एक आर्मेचर होता है जिसको चुंबकीय क्षेत्र के अंदर घुमाया जाता है। घुमाया जा रहा है मतलब वहाँ पे यांत्रिक कार्य किया जा रहा है। उस आर्मेचर में, आ, यांत्रिक ऊर्जा होगी, या यूँ कह सकते हैं कि आर्मेचर घूम रहा है तो उसमें घूर्णी गतिज ऊर्जा होगी, और यह यांत्रिक ऊर्जा कन्वर्ट होती है विद्युत ऊर्जा में, क्योंकि जब यह आर्मेचर चुंबकीय क्षेत्र के अंदर घुमाया जाता है तो इस आर्मेचर के अंदर यानी कि इस तांबे की तार में विद्युत उत्पन्न हो जाता है, या यूँ कहें कि इसकी जो घूर्णी गतिज ऊर्जा है यानी यांत्रिक ऊर्जा, वो कन्वर्ट हो जाती है विद्युत ऊर्जा में। वैसे ही बच्चों, आपने सुना भी होगा कि इलेक्ट्रिसिटी को प्रोड्यूस करने के लिए हम एक उपकरण का इस्तेमाल करते हैं और वो है टरबाइन। जब इस टरबाइन को घुमाया जाता है तो इस टरबाइन के घूमने के कारण ही विद्युत ऊर्जा उत्पन्न होती है। टरबाइन गोल गोल घूम रहा है, इसका मतलब टरबाइन में है यांत्रिक ऊर्जा और वह ऊर्जा कन्वर्ट हो रही है विद्युत ऊर्जा में। यह टरबाइन अलग-अलग तरीके से कार्य करता है। कभी-कभी इस टरबाइन को घुमाने के लिए हम हवा की सहायता लेते हैं, इसे विंड मिल हम कहते हैं। विंड मिल के साथ जुड़ा होता है टरबाइन। जब इस विंड मिल के पंखे घूमते हैं तो ये टरबाइन के ब्लेड भी घूमते हैं, जिसके कारण इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस होती है। कभी इस टरबाइन को घुमाने के लिए हम, अ, पानी की धारा का इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि बांध में हम, अ, विद्युत पावर प्लांट लगाते हैं और उसी में टरबाइन रहता है, और जब पानी की तेज धारा इस टरबाइन के ब्लेड पर गिरती है, टरबाइन का ब्लेड घूमता है, तो ये कन्वर्ट करता है मैकेनिकल ENERGY को इलेक्ट्रिकल ENERGY में। और ऐसे ही पेलोटन व्हील का भी इस्तेमाल करते हैं, जिसमें कि यांत्रिक ऊर्जा विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। अब इस सारणी में हम अगली श्रेणी देखते हैं, conversion of mechanical energy to sound energy, light energy and thermal energy, यानी कि यांत्रिक ऊर्जा का रूपांतरण देखेंगे ध्वनि ऊर्जा, प्रकाश ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा में। मतलब एक ऊर्जा यहाँ पर तीन ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो रही है।
बच्चों, आपके घर में कभी चाकू या कैंची इसकी धार ख़त्म हो जाती है तो आप क्या करते हैं? चाकू छुरी तेज करा लो, ऐसा करके रोड में फेरी वाले आते हैं। चक्कू को धार करने के लिए एक पत्थर का इस्तेमाल किया जा रहा है जो रोटेट हो रहा है, घूम रहा है। घूम रहा है मतलब उस पत्थर में यांत्रिक ऊर्जा है। उस यांत्रिक ऊर्जा के कारण चक्कू में धार बना और जब चक्कू में धार किया गया तो आप देखे होंगे कि उसमें से चिंगारी निकल रही थी। चिंगारी निकल रही है, इसका मतलब यांत्रिक ऊर्जा कन्वर्ट हो रही है प्रकाश ऊर्जा में। साथ साथ आप सुने होंगे कि साउंड भी आता है, जब हम उसको धार करते हैं तो साउंड भी आता है। तो यांत्रिक ऊर्जा कन्वर्ट हुई साउंड ENERGY में, ध्वनि ऊर्जा में। उसके बाद आप चक्कू को तुरंत छू नहीं पाएँगे, जैसे आप चक्कू को छुएँगे तो वो गर्म भी लगेगा। तो यांत्रिक ऊर्जा यहाँ पर ऊष्मीय ऊर्जा में भी कन्वर्ट हो गई, यानी कि जो पत्थर की यांत्रिक ऊर्जा थी वो तीन रूपों में कन्वर्ट हुई, एक प्रकाश ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा। वैसे ही आपने दो बादलों को टकराते हुए देखा है। जब दो बादल टकराते हैं, गति करते हुए आ रहे हैं, यानी कि उसमें है यांत्रिक ऊर्जा जो कि गतिज ऊर्जा के रूप में। और जैसे ही दो बादल आपस में टकराते हैं, आप देखेंगे कि उसमें से प्रकाश निकलता है। हम जानते हैं बिजली जहाँ गिरती है वहाँ पूरा जल जाता है, इसका मतलब उसमें ऊष्मीय ऊर्जा भी रहता है। और जब दो बादल टकराते हैं तो घड़घड़ाहट की आवाज़ भी आती है। तो बादलों को टकराना ये यांत्रिक ऊर्जा का प्रकाश ऊर्जा, ध्वनि ऊर्जा और ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तन का उदाहरण है। बच्चों, मनुष्य ने आग की खोज कैसे की थी? दो पत्थरों को टकराकर। जब दो पत्थरों को आपस में टकराया जाता है, पत्थरों को टकराने के लिए पहले तो उसे हम हिलाएँगे, यानी कि उसमें होगी यांत्रिक ऊर्जा, और टकराने के बाद हम देखते हैं उसमें से चिंगारी निकल रही है और वो, आ, आग प्रोड्यूस करती है। इसका मतलब वो गर्म भी है, आवाज़ भी आती है। तो यहाँ कन्वर्ट होती है यांत्रिक ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा में, ऊष्मीय ऊर्जा में और ध्वनि ऊर्जा में। बच्चों, आपने आ, किसी मशीन को काम करते देखा हुआ होगा। जब दो मशीन के पुर्जे बार-बार एक दूसरे को क्रॉस करते हैं, आपस में रगड़ खाते हैं, उस समय भी मशीन में अजीब सी आवाज़ उत्पन्न होती है और ये ज़्यादा रगड़ खाते हैं तो उसमें से चिंगारी भी निकलती है। उसके बाद मशीन के इन पुर्जों को आप छुएं तो वो गर्म भी लगते हैं। मशीन चल रहे हैं यानी कि मशीन में गति है तो उसमें है यांत्रिक ऊर्जा, और यह यांत्रिक ऊर्जा कन्वर्ट हो रही है चिंगारी यानी कि प्रकाश ऊर्जा के रूप में, आवाज़ यानी ध्वनि ऊर्जा के रूप में, और गर्म हो रहे हैं यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में। अब इस सारणी में हम अगली कैटेगरी देखते हैं, conversion of chemical energy to electrical energy.
यानी कि रासायनिक ऊर्जा का प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्शन। इसके उदाहरण के रूप में हमने देखा टॉर्च का जलना, जिसमें टॉर्च की बैटरी की रासायनिक ऊर्जा प्रकाश ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट होती है। वैसे प्रकाश ऊर्जा के साथ साथ ऊष्मीय ऊर्जा में भी कन्वर्ट होती है, पर यहाँ हमने हेडिंग लिया था केमिकल ENERGY का लाइट ENERGY में कन्वर्शन, इसलिए हम यहाँ पर सिर्फ लाइट ENERGY को फोकस कर रहे हैं, पर यहाँ पर लाइट के साथ साथ हीट ENERGY भी प्रोड्यूस होगी। अगला उदाहरण देखते हैं, पेट्रोलियम का जलना, यानी कि पेट्रोल का दहन होना। पेट्रोल, उसमें भी केमिकल ENERGY रहती है और यह केमिकल ENERGY कन्वर्ट होती है लाइट ENERGY के रूप में। जब पेट्रोल जलता है तो आप देखोगे कि पेट्रोल के जलने पर फ्लेम्स निकलते हैं और इस फ्लेम में हीट और लाइट दोनों ही ऊर्जा होती है। नेक्स्ट हम देखें कोल या लकड़ी का जलना, कोयला या लकड़ी का जलना। कोयला या लकड़ी भी जब जलता है तो वहाँ पर फ्लेम उत्पन्न होता है, उसकी लपटें निकलती हैं और इन लपटों में ऊष्मा भी होती है और साथ-साथ प्रकाश भी होता है। तो ये उदाहरण है conversion of chemical ENERGY to light ENERGY का। अगला उदाहरण देखेंगे मोमबत्ती का जलना। जब मोमबत्ती को जलाते हैं तो उसमें भी फ्लेम उत्पन्न होता है और इस फ्लेम में लाइट होती है। तो मोमबत्ती, अ, में केमिकल ऊर्जा होती है, मतलब वो जलता है, वहाँ पे अब केमिकल रिएक्शन हो रहा है, उसके कारण ही हमको वो फ्लेम दिखाई देता है। तो ये उदाहरण है conversion of chemical ENERGY to light ENERGY का। अगला हम उदाहरण लेते हैं सन, सूरज। सूरज से जो ऊर्जा हमें प्राप्त होती है वो दो रूपों में है, हीट और लाइट के रूप में। हमें सूरज की गर्माहट का भी पता चलता है, प्लस उसके कारण हम, उसकी रोशनी के कारण हम संसार को देख पाते हैं, आसपास की वस्तुएँ हमें दिखाई देती हैं। एक्चुअली बच्चों, सूरज में केमिकल रिएक्शन हो रहा है और इस केमिकल रिएक्शन को हम, अ, आगे पढ़ेंगे कि यहाँ पर न्यूक्लियर फ्यूज़न की प्रक्रिया होती है। पर फिलहाल यहाँ पर दो हाइड्रोजन, अ, मॉलिक्यूल्स कंबाइन होते हैं, कंबाइन हो रहे हैं, उनके बीच में रिएक्शन हो रहा है, इसलिए हमने सूरज के अंदर होने वाली प्रक्रिया को केमिकल ऊर्जा के अंडर में डाल दिया है। जब इसे हम आगे चर्चा करेंगे, इसके बारे में पढ़ेंगे, तो बेसिकली इसमें जो प्रक्रिया हो रही है वो न्यूक्लियर फ्यूज़न की है। तो सूरज में होने वाली रासायनिक, अ, परिवर्तन के कारण उसमें जो ऊर्जा है, यानी कि रासायनिक ऊर्जा, वो कन्वर्ट होती है हीट और लाइट के रूप में। त्योहारों में बच्चों आप फटाके जलाना पसंद करते होंगे। फटाके केमिकल से बनते हैं और जब इसमें आग लगाई जाती है तो उसमें विस्फोट होता है।
तो इन फटाकों में रासायनिक ऊर्जा होती है जो कि कन्वर्ट होती है लाइट के रूप में। फटाके जब जलते हैं तो रोशनी भी होती है, जैसे कि आप अनारदाना जलाते हैं या रॉकेट जला रहे हैं या किसी बम को ही जला रहे हैं, तो अब देखते हैं कि उसमें रोशनी भी होती है, साथ-साथ उसमें उत्पन्न होती है तापीय ऊर्जा यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा, मतलब फटाके जलने के बाद गर्म हो जाते हैं और इन फटाकों की वजह से ध्वनि ऊर्जा भी प्रोड्यूस होती है। इसका मतलब यहाँ पर केमिकल ENERGY तीन रूपों में कन्वर्ट हो रही है, लाइट, हीट एंड साउंड। पर यहाँ पर हम केवल केमिकल ENERGY का कन्वर्शन लाइट के रूप में दे, देख रहे हैं, तो यह फटाकों को उदाहरण के रूप में लिया जा सकता है। अगला हम देखते हैं बॉम्ब। बॉम्ब भी रासायनिक क्रिया के कारण बनाई जाती है, इसमें भी केमिकल्स होते हैं और इन्हीं केमिकल्स के कारण इनमें रासायनिक ऊर्जा होती है। जब इनमें विस्फोट होता है तो यह रासायनिक ऊर्जा हीट, लाइट और साउंड के रूप में कन्वर्ट हो जाती है। बच्चों, आपने जुगनुओं को देखा है? फायरफ्लाइज। अंधेरे में इन जुगनुओं का देखना बहुत ही अच्छा लगता है। इन जुगनुओं में पीछे कोई बल्ब नहीं लगा होता जो जल रहा है। एक्चुअली इन जुगनुओं में भोजन के टूटने की वजह से या भोजन के डाइजेशन की वजह से जो रासायनिक ऊर्जा है वो लाइट ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट होती है और जुगनू हमको जलते हुए दिखाई देते हैं। वैसे बच्चों, ये भोजन का टूटना यानी कि डाइजेस्ट होना, ये रासायनिक क्रिया हमारे शरीर में भी होती है, पर हमारे शरीर में यह रासायनिक ऊर्जा हीट ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट होती है। इसलिए तो हमने देखा कि हमारे बॉडी का एक निश्चित ताप है, क्योंकि जब भोजन डाइजेस्ट होता है तो इसकी रासायनिक ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो रही है, जो कि हमारे शरीर को एक नियत ताप पर बनाए रखती है। इसलिए आप बच्चों देखे होंगे कि जब इंसान मर जाता है उसकी बॉडी ठंडी पड़ जाती है, क्योंकि जब इंसान ख़त्म हो जाता है तो उसके अंदर कोई भी रासायनिक क्रिया नहीं होती और इसी कारण उसके बॉडी में कोई ताप नहीं होता। अब इस सारणी में हम अगला कन्वर्शन देखते हैं, conversion of electrical energy into thermal energy, यानी कि विद्युत ऊर्जा का ऊष्मीय ऊर्जा में परिवर्तन। इसके तो बहुत सारे उदाहरण आप अपने डेली लाइफ में देखते हैं और आप इनको अनुभव भी करते हैं। बच्चों, आप स्कूल जाने के लिए अपना स्कूल ड्रेस प्रेस करते हैं। प्रेस करने के लिए आप इस्त्री का इस्तेमाल करते हैं, आयरन का। आयरन कैसे काम करता है? जब आप इसमें विद्युत ऊर्जा देते हैं तो यह गर्म हो जाती है, यानी कि इलेक्ट्रिकल ENERGY कन्वर्ट होती है ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में। और आपके घरों में ऐसे बहुत सारे उपकरण डेली इस्तेमाल होते हैं जिसमें कि इलेक्ट्रिक ENERGY थर्मल ENERGY में कन्वर्ट होती है। जैसे कि गीज़र, गीज़र में पानी गर्म होता है, कैसे? जब हम इलेक्ट्रिकल स्विच को ऑन करते हैं, गीज़र को विद्युत सप्लाई करते हैं तो उसके अंदर पानी गर्म होता है, तो यह कन्वर्ट होती है इलेक्ट्रिकल ENERGY थर्मल ENERGY में। वैसे ही immersion rod, electric toaster, electric cooker, ये सारे हीटिंग एलिमेंट्स के बने होते हैं और ये इलेक्ट्रिकल ENERGY को ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट करते हैं। बच्चों, विद्युत धारा का ये गुण होता है, धारा में ऊष्मीय प्रभाव होता है। जब धारा किसी भी वस्तु से प्रवाहित होती है तो वस्तु गर्म ही हो जाती है, यानी कि विद्युत ऊर्जा हमेशा ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट होते ही रहती है। पर किसी वस्तु में हीटिंग प्रभाव अधिक होता है और उसको फिर हम लोग हीटिंग अप्लायंसेस के रूप में इस्तेमाल करते हैं, जैसे कि heater, toaster, cooker, geyser, immersion rod, geyser, ये सारे हीटिंग अप्लायंसेस के रूप में इस्तेमाल होते हैं, क्योंकि इसके अंदर जो हीटिंग एलिमेंट लगा होता है वो इलेक्ट्रिकल ENERGY को ऊष्मीय ऊर्जा में ज़्यादा रूपांतरित कर देता है। ऐसे ही आपने अपने घर में एक और विद्युत उपकरण देखा होगा, इसे हम बल्ब कहते हैं। इस बल्ब को जैसे ही विद्युत ऊर्जा दी जाती है ये बल्ब जल उठता है। इस बल्ब में प्रकाश ऊर्जा तो उत्पन्न हो रही है, साथ-साथ ये बल्ब गर्म भी हो जाता है। कई घरों में इस प्रकार के बल्ब अभी भी इस्तेमाल होते हैं। इस बल्ब को यदि जलते हुए निकालना हो तो हम स्विच बंद करके डायरेक्ट इसे नहीं निकालते, बल्कि किसी कपड़े की सहायता से इसे पकड़ते हैं और फिर इसे निकालते हैं, क्योंकि जब तक वो बल्ब जल रहा था, यानी कि उसमें विद्युत ऊर्जा सप्लाई हो रही थी, वो बल्ब गर्म हो जाता है, प्रकाश तो देता ही है। इसका मतलब यहाँ पर जो विद्युत ऊर्जा है वो प्रकाश ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो रही है, साथ-साथ ये ऊष्मीय ऊर्जा में भी रूपांतरित हो रही है और इसी के कारण बल्ब जल उठा है। तो इस प्रकार हम देखें कि विद्युत ऊर्जा दो रूपों में कन्वर्ट हुई है। पर हम बल्ब का इस्तेमाल क्यों करते हैं? प्रकाश ऊर्जा के लिए। पर फिर भी वह गर्म हो जा रही है, मतलब ऊष्मीय ऊर्जा भी हमें मिल रही है जो कि हमारे लिए अनुपयोगी है। और इसीलिए आजकल हमें बल्ब के और स्वरूप भी देखने को मिलते हैं, जैसे कि सीएफएल और एलईडी। ये बल्ब, सीएफएल और एलईडी तीनों में क्या फर्क है? तीनों का काम तो एक ही है, ये विद्युत ऊर्जा को प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहे हैं और प्रकाश ऊर्जा के साथ-साथ ऊष्मीय ऊर्जा भी उत्पन्न होगी ही, क्योंकि विद्युत का तो ऊष्मीय प्रभाव है ही।
पर ये ऊष्मीय ऊर्जा हमारे लिए अनुपयोगी है और इस ऊष्मीय ऊर्जा की मात्रा को हमें कम करना है। और तीनों में यही फर्क है। यदि हम बल्ब को देखें तो बल्ब में 90% ऊष्मीय ऊर्जा होती है, जबकि 10% लाइट। यानी जो विद्युत ऊर्जा है वो प्रकाश ऊर्जा में ज़्यादा कन्वर्ट ना होके ऊष्मीय ऊर्जा में रूपांतरित हो जाती है। जबकि हम सीएफएल को देखें तो इसमें विद्युत ऊर्जा 30% ऊष्मीय ऊर्जा जबकि 70% लाइट ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। जबकि एलईडीज़ को हम देखें तो यहाँ पर विद्युत ऊर्जा 5% ऊष्मीय ऊर्जा और 95% लाइट ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। और यही कारण है कि आजकल हम एलईडीज़ का ज़्यादा इस्तेमाल कर रहे हैं, जबकि बल्ब सस्ता मिलता है और एलईडी महंगा। फिर भी हम एलईडीज़ को ज़्यादा प्रीफर करते हैं क्योंकि ये इलेक्ट्रिकल ENERGY को अधिक मात्रा में प्रकाश ऊर्जा में कन्वर्ट करता है और ऊष्मीय ऊर्जा की मात्रा कम होती है, जिसके कारण घर का वातावरण ठंडा रहता है। जबकि हम दूसरी तरफ बल्ब को देखें तो उसमें ऊष्मीय ऊर्जा की मात्रा अधिक होती है, जिसके कारण घर के वातावरण का तापमान गर्म हो जाता है। यानी हमको ऐसी ऊर्जा प्राप्त हो जाती है जिसकी हमको ज़रूरत नहीं थी, यानी कि ऊष्मीय ऊर्जा प्राप्त हो जाती है। हमारे घरों में ऐसे ही और बहुत सारे विद्युत उपकरण हैं जिसमें हम चाहते हैं कि हमें कुछ और ऊर्जा प्राप्त हो, लेकिन वह ऊर्जा उस ऊर्जा के रूप में मिलती तो है, साथ-साथ कुछ अनुपयोगी ऊर्जा के रूप में भी हमें प्राप्त होती है। तो आइए बच्चों, इन उपकरणों की सारणी बनाते हैं और देखते हैं हम कौन सी ऊर्जा को चाहते हैं, यानी कि वो वांछनीय है, और कौन सी ऊर्जा हमें अनुपयोगी रूप में प्राप्त हो रही है। तो सबसे पहले हम देखते हैं टीवी को। टीवी सबके घरों में अधिकतर लगा ही हुआ है, इसको हम बहुत अच्छे से एंजॉय करते हैं। ये भी एक विद्युत उपकरण है। टीवी से हम चाहते हैं कि हमें दो प्रकार की ऊर्जा प्राप्त हो, एक लाइट ऊर्जा और दूसरी साउंड ऊर्जा, प्रकाश और ध्वनि ऊर्जा। पर इसके अलावा हमें और कौन सी ऊर्जा प्राप्त हो जाती है? हम देखेंगे कि टीवी अगर बहुत देर तक चल रहा है, लगातार चल रहा है, तो इसमें ऊष्मीय ऊर्जा उत्पन्न हो जाती है, यानी कि आसपास के वातावरण को ये गर्म कर देता है। और वैसे भी मैंने आपको बताया है कि कोई भी विद्युत उपकरण जिसमें कि विद्युत प्रवाहित हो रही है उसमें ऊष्मीय ऊर्जा तो उत्पन्न होगी ही, क्योंकि धारा का ऊष्मीय प्रभाव होता है, किसी में ज़्यादा होता है, किसी में कम होता है। अब अगला उपकरण हम देखते हैं हेयर ड्रायर। हेयर ड्रायर क्या काम आता है बच्चों? हम लोग अपने बालों को सुखाने के लिए हेयर ड्रायर का इस्तेमाल करते हैं। तो बालों को कैसे सुखाया जाता है? इसमें विद्युत ऊर्जा दी जाती है और हम चाहते हैं कि इससे गर्म हवा निकले जिससे कि हमारे बाल सूख जाएं। तो हेयर ड्रायर का काम है कि ये वायु को ऊष्मीय ऊर्जा देता है, गतिज ऊर्जा देता है। पर इसमें अवांछनीय ऊर्जा कौन सी उत्पन्न होती है?
हमने देखा है बच्चों, हेयर ड्रायर बहुत आवाज़ करता है, तो यह ध्वनि ऊर्जा अनुपयोगी ऊर्जा है जो हमें हेयर ड्रायर से प्राप्त होती है। नेक्स्ट हम देखते हैं ओवन। ओवन से क्या काम होता है? भोजन पकाया जाता है, यानी कि ये इलेक्ट्रिकल ENERGY को ऊष्मीय ऊर्जा में कन्वर्ट कर रहा है। साथ साथ हम देखते हैं कि जब ओवन चलाया जाता है तो उसमें एक हमिंग टोन आती है, एक आवाज़ आती है भुनभुनाहट के, तो यह ऊष्मीय ऊर्जा के साथ साथ ध्वनि ऊर्जा में भी कन्वर्ट हो रहा है। इसके अलावा यदि हम एयर कंडीशनर को देखें, एयर कंडीशनर हमें ठंडी हवा देता है। ठंडी हवा एयर कंडीशनर से बाहर आती है, यानी कि वायु को गतिज ऊर्जा दे रहा है। साथ साथ ये ऊष्मीय ऊर्जा भी उत्पन्न करता है। यदि एयर कंडीशनर के वेंट को हम देखें पीछे, तो ये वातावरण के ताप को बढ़ा देता है, इसलिए तो हम एयर कंडीशनर के वेंट को अपने घर के बाहर लगाते हैं। और कभी आप इस वेंट के पास जाकर खड़े होकर देखिए कि वहाँ आसपास का तापमान बढ़ चुका होता है, क्योंकि यहाँ पर विद्युत ऊर्जा ऊष्मीय ऊर्जा के रूप में भी कन्वर्ट होती है। पंखा जो आपको ठंडी हवा देता है, अब जैसे पंखे को चालू करते हैं तो विद्युत ऊर्जा पंखे की काइनेटिक ENERGY गतिज ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो जाती है और ये वायु को गति देता है और अब ठंडी हवा का आनंद ले पाते हैं। अब इसमें बताइए कौन सी अवांछनीय ऊर्जा है जो उत्पन्न हो रही है? पंखे की आवाज़। यदि हम पंखा चालू करते हैं तो वो एक ध्वनि भी प्रोड्यूस करता है और आप देखे होंगे कि कभी ये पंखा बहुत ज़्यादा आवाज़ करता है, मतलब इतना आवाज़ कि उसका अनुभव हमको होता है कि वो हमें डिस्टर्ब कर रहा है। तो इस प्रकार विद्युत ऊर्जा पंखे की गतिज ऊर्जा में कन्वर्ट होने के साथ-साथ ध्वनि ऊर्जा में भी कन्वर्ट होती है। अगला उदाहरण है वैक्यूम क्लीनर। वैक्यूम क्लीनर से हम घर की साफ सफाई करते हैं। हम देखते हैं कि वैक्यूम क्लीनर को किसी वस्तु के सामने रखा जाता है तो वो उसे अपनी ओर आकर्षित करती है। मतलब वैक्यूम क्लीनर में जो विद्युत ऊर्जा होती है वो वायु को अपनी तरफ खींचती है और इसी कारण डस्ट पार्टिकल्स या वस्तुएँ उस वैक्यूम क्लीनर की तरफ आकर्षित हो जाती हैं। तो ये गतिज ऊर्जा में तो कन्वर्ट हो रही है, साथ-साथ अनुपयोगी ऊर्जा कौन सी होगी ये बताइए। वैक्यूम क्लीनर बहुत आवाज़ करता है, इतना आवाज़ कि हमको सामने बैठा वाला व्यक्ति यदि कुछ बोल रहा है तो उसकी आवाज़ सुनाई नहीं देती। इसका मतलब यहाँ पर ध्वनि ऊर्जा अनुपयोगी ऊर्जा है जो वैक्यूम क्लीनर से प्राप्त होती है।
इस प्रकार बच्चों, आप अपने घर में ही बहुत सारे विद्युत उपकरण देखेंगे, जिसमें से उपयोगी ऊर्जा तो प्राप्त होती है साथ साथ ऐसी ऊर्जा प्राप्त होती है जिसे हम बिल्कुल भी नहीं चाहते और वो हमारे लिए अनुपयोगी होती है। तो बच्चों, आप भी अपने घर में आसपास के कुछ विद्युत उपकरणों की लिस्ट बना लीजिए और देखिए कि इसमें विद्युत ऊर्जा किस उपयोगी ऊर्जा के रूप में और किस अनुपयोगी ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो रही है। और इस प्रकार जब आप एक सूची बनाएँगे इन विद्युत उपकरणों की, तो आप देखेंगे कि आपके घर में ढेर सारे उपकरण हैं जिसको आप डेली यूज करते हैं और इन उपकरणों पर आप बिल्कुल निर्भर हो चुके हैं। और इस तरह से हम देखें तो हम सबसे ज़्यादा ऊर्जा के विद्युत स्वरूप पर निर्भर हैं। अब ऊर्जा के विद्युत स्वरूप की इतनी खपत होगी तो इनकी आपूर्ति भी करनी होगी। जहाँ से इस ऊर्जा के स्रोत की आपूर्ति की जाती है, या यूँ कहें जहाँ से हम ऊर्जा को प्राप्त करते हैं उसे हम ऊर्जा के स्रोत कहते हैं। जैसे कि आपके कार, बस या ट्रेन आदि को चलाने के लिए या कारखाने को चलाने के लिए हमें रासायनिक ऊर्जा की आवश्यकता होती है और ये ऊर्जा हमें प्राप्त होती है कोल, डीजल, पेट्रोल से। वैसे ही आपको विद्युत उपकरणों को चलाना हो, यानी कि विद्युत ऊर्जा को इस्तेमाल करना हो, तो इस विद्युत ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए आपको विद्युत स्रोत की आवश्यकता होगी। और ऊर्जा के इन स्रोतों को हम दो भागों में बांटते हैं, एक रिन्यूएबल सोर्सेस ऑफ ENERGY और एक non renewable sources of energy, यानी कि नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत और अनवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत। नवीकरणीय ऊर्जा के ऐसे स्रोत होते हैं जिन्हें एक बार यदि मानव संसाधन के द्वारा खत्म कर दिए जाए तो ये प्राकृतिक संसाधनों के द्वारा वापस प्राप्त किए जा सकते हैं। जैसे कि सूरज से आने वाली ऊर्जा यानी कि सौर ऊर्जा, इसे हम यूज भी करें तो इसे हम दोबारा प्राकृतिक संसाधन जैसे कि सूरज के द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। हवा का इस्तेमाल हम करें तो भी इसे हम प्राकृतिक संसाधन द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। जल की ऊर्जा का इस्तेमाल करें तो भी हम इसे प्राकृतिक संसाधन द्वारा प्राप्त कर सकते हैं। परंतु कुछ ऐसे ऊर्जा के स्रोत होते हैं जिन्हें एक बार मानव संसाधन के द्वारा इस्तेमाल कर लिया जाए, खत्म हो जाए, तो इन्हें दोबारा प्राकृतिक संसाधनों के द्वारा प्राप्त नहीं किया जा सकता या इन्हें प्राप्त करने के लिए हजारों करोड़ों वर्ष लग जाते हैं, जैसे कि कोल, पेट्रोलियम और प्राकृतिक गैस। हम जानते हैं बच्चों, कोल पेट्रोलियम का निर्माण कैसे होता है। हजारों वर्ष पूर्व जब पेड़ पौधे, जीव जंतु मिट्टी के अंदर दब गए थे और कई फेवरेबल कंडीशन आए, टेम्परेचर और प्रेशर, उसके कारण ये लकड़ी और जानवरों के अवशेष कोल और पेट्रोल में कन्वर्ट हो गए। और इस प्रकार हमें प्राकृतिक संसाधन यानी कि जीवाश्म ईंधन, जिसे हम फॉसिल फ्यूल कहते हैं, इनकी प्राप्ति हुई। और अब इनकी प्राप्ति दोबारा करने के लिए एक बार फिर से सारी प्रकृति को मिट्टी के अंदर दबना होगा और एक पर्टिकुलर टेम्परेचर प्रेशर आने पर ही इस कोयले और पेट्रोल का निर्माण होगा। और ये तो अभी संभव नहीं है। हम चाहते हैं कि हमारे जीवन काल में ही हम इन संसाधनों को रिन्यू कर सकें, तो इन संसाधनों का इस्तेमाल हमें बहुत ही सावधानी से करना है, इस तरह कि इसे लंबे समय तक चलाया जा सके। तो हम ज़्यादातर नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत को इस्तेमाल करने पर प्रकाश डालते हैं, क्योंकि इनको प्रकृति द्वारा बार-बार रिन्यू किया जा सकता है या यूँ कहें पुनः प्राप्त किया जा सकता है। और अभी हमने देखा कि सबसे ज़्यादा इस्तेमाल हम विद्युत ऊर्जा का करते हैं और इस ऊर्जा की खपत की आपूर्ति हम किन स्रोतों द्वारा करते हैं। वैसे विद्युत ऊर्जा की आपूर्ति इन स्रोतों द्वारा की जाती है: कोयला, जलीय ऊर्जा, नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत, प्राकृतिक गैस, जीवाश्म ऊर्जा। और हमारे पास केंद्रीय विद्युत नियोग भारत सरकार की इकतीस एक दो हज़ार सोलह की रिपोर्ट है, जिसके अनुसार ये आंकड़े हमें प्राप्त हुए हैं। विद्युत ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए हम कोयले पर 61% निर्भर करते हैं, जलीय ऊर्जा पर 15%, नवीकरणीय ऊर्जा के स्रोत पर 13%, प्राकृतिक गैस पर 9% और नाभिकीय ऊर्जा पर 2%। और जब इन स्रोतों द्वारा विद्युत ऊर्जा को प्राप्त किया जाता है तो इस प्रक्रिया को हम दो प्रकार में बांट सकते हैं, एक तत्काल रूपांतरण और दूसरा मध्यवर्ती रूपांतरण। तत्काल रूपांतरण में ऊर्जा के एक रूप को सीधे ही विद्युत ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट किया जाता है, जबकि मध्यवर्ती रूपांतरण में विद्युत ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए कई स्टेप्स होते हैं, या यूँ कहें कि एक ऊर्जा विभिन्न ऊर्जाओं में परिवर्तित होते हुए विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट होती है। हम दोनों ही प्रक्रिया का इस्तेमाल करते हैं। तो आइए बच्चों, हम ऊर्जा के परंपरागत स्रोतों के बारे में चर्चा करते हैं। हम देखते हैं कि हम किन स्रोतों से विद्युत ऊर्जा को प्राप्त कर सकते हैं और ऐसे कौन से स्रोत हैं जो अन्य ऊर्जा के रूप में परिवर्तित होते हैं। तो सबसे पहले हम देखेंगे जीवाश्म ईंधन यानी कि फॉसिल फ्यूल। जीवाश्म ईंधन में कोल, पेट्रोलियम, केरोसिन ऑयल और प्राकृतिक गैस होते हैं। जो हमारी रसोई गैस होती है एलपीजी यानी कि लिक्विफाइड पेट्रोलियम गैस, वो भी जीवाश्म ईंधन ही है, क्योंकि ये भी पेट्रोलियम से ही प्राप्त होती है।
अब इन ईंधनों के जरिए हम विद्युत ऊर्जा कैसे उत्पन्न करते हैं? थर्मल पावर स्टेशन यानी कि तापीय विद्युत संयंत्र, यहाँ प्राप्त की जाती है विद्युत ऊर्जा और विद्युत ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए इन जीवाश्म ईंधन का इस्तेमाल किया जाता है। जीवाश्म ईंधन जैसे कोयला, इसको जलाया जाता है। कोयला को जलाने पर जो भाप उत्पन्न होता है उस भाप की सहायता से टरबाइन को घुमाया जाता है और जब टरबाइन घूमता है तो यह विद्युत जनित्र से जुड़ा हुआ होता है, जिसके कारण विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। इस प्रकार हम देखें, जब जीवाश्म ईंधन का इस्तेमाल इन थर्मल पावर स्टेशन में किया जाता है तो इन जीवाश्म ईंधन में छुपी होती है रासायनिक ऊर्जा। यह रासायनिक ऊर्जा डायरेक्ट ही विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट नहीं हो रही है, बल्कि जीवाश्म ईंधन की जो रासायनिक ऊर्जा है, केमिकल ENERGY है, वो थर्मल ENERGY में कन्वर्ट हो रही है। कोयला जल रहा है, मतलब वहां पर ऊष्मा उत्पन्न हो रही है और यह ऊष्मीय ऊर्जा जो कि भाप बनाने में कन्वर्ट हो रही है वो टरबाइन को गोल गोल घुमा रही है, यानी कि अब ये थर्मल ENERGY कन्वर्ट हो रही है काइनेटिक ENERGY में, यानी कि टरबाइन की गतिज ऊर्जा में, और टरबाइन की गतिज ऊर्जा फिर जनरेटर में विद्युत ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है। इस तरह से विद्युत ऊर्जा डायरेक्ट रासायनिक ऊर्जा से प्राप्त नहीं हो रही है, बल्कि रासायनिक ऊर्जा अन्य ऊर्जाओं के रूप में परिवर्तित हो जाती है। और यूं कहें तो तापीय विद्युत संयंत्र की दक्षता केवल 40% ही होती है। साथ ही इन तापीय विद्युत संयंत्र में कोयले को जलाया जाता है और जब हम कोयले को जलाते हैं तो इसमें कार्बन, नाइट्रोजन और सल्फर जैसी गैसें भी उत्पन्न होती हैं। जब ये गैसें वातावरण में जाती हैं तो ये इन गैसों के ऑक्साइड्स बनाते हैं और नाइट्रोजन, सल्फर और कार्बन के ऑक्साइड्स जब वातावरण में मौजूद होते हैं उस समय जब बारिश होती है तो यह बारिश अम्लीय वर्षा का रूप ले लेती है और अम्लीय वर्षा पेयजल को भी प्रभावित करती है। साथ-साथ अम्लीय वर्षा से इमारतों में भी दुष्प्रभाव उत्पन्न होता है। साथ ही कोयला non renewable source of energy है, मतलब एक बार ये कोयला खत्म हो जाए इस्तेमाल के पश्चात तो उसको वापस प्रकृति द्वारा प्राप्त करना बहुत ही मुश्किल प्रक्रिया है। इसको प्राप्त करने के लिए हजारों करोड़ों वर्ष लग जाएंगे। तो हम विद्युत ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए कुछ और स्रोतों के बारे में चर्चा करते हैं। इनमें से एक है जल विद्युत संयंत्र यानी कि hydro electric station. Hydro electric station में जल की सहायता से विद्युत ऊर्जा उत्पन्न की जाती है। बच्चों, हाइड्रो इलेक्ट्रिक स्टेशन में हम देखेंगे बांध का निर्माण किया जाता है। बहती हुई नदी के पानी को रोकने के लिए बांध बनाया जाता है और इस पानी को रोककर एक कृत्रिम झील का निर्माण किया जाता है। जब बारिश होती है तो इस झील में पानी का स्तर बढ़ते जाता है और जैसे ही इस पानी का स्तर बढ़ते जाएगा, मतलब पानी की पोटेंशियल ENERGY, स्थितिज ऊर्जा बढ़ जाती है। और इन बांध में कई गेट्स होते हैं। आवश्यकता अनुसार हम अलग-अलग गेट का इस्तेमाल करते हैं। जब हमको जल की ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा उत्पन्न करनी हो तो हम इस पानी को टरबाइन में प्रवाहित करते हैं, जिसकी सहायता से टरबाइन गोल-गोल घूमता है और यह टरबाइन जुड़ा होता है विद्युत जनरेटर से और विद्युत जनरेटर की सहायता से विद्युत ऊर्जा प्राप्त की जाती है। और यह जल विद्युत संयंत्र विद्युत ऊर्जा को प्राप्त करने का नवीकरणीय स्रोत है, क्योंकि एक बार यदि हम इस पानी का इस्तेमाल टरबाइन को घुमाने में कर लेते हैं, विद्युत ऊर्जा से उत्पन्न हो जाती है, तो अगले बारिश में इस डैम में फिर पानी भरा जा सकता है। फिर इस जल की स्थितिज ऊर्जा को टरबाइन को घुमाने में इस्तेमाल किया जाता है, यानी कि विद्युत ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। और यहाँ पर हम देखें तो किसी प्रकार का कोई धुआं नहीं होता, तो जल विद्युत संयंत्र ऊर्जा को प्राप्त करने का एक बेहतरीन स्रोत है। पर जब बांध का निर्माण किया जाता है तो इससे भी कई हानियाँ उत्पन्न होती हैं। बांध का निर्माण करने पर हम देखेंगे कि जो खेती योग्य भूमि होती है या वहाँ आसपास आवास होता है वो डूब जाता है, क्योंकि जल का स्तर बढ़ जाने के कारण वहाँ के जो, उम, पेड़ पौधे होते हैं या वहाँ पर आसपास घर नहीं बनाया जा सकता, क्योंकि ये सारे उस पानी के स्तर के अंदर डूब जाते हैं। और इस प्रकार हम देखें तो पारिस्थितिक तंत्र नष्ट हो जाता है। साथ ही इन बांध का निर्माण उन्हीं नदियों के ऊपर किया जा सकता है जिनमें हमेशा पानी भरा रहे, मतलब ये नदियां गर्मी के समय सूखती ना हो, इनमें हमेशा पानी रहता हो। इस प्रकार की नदियों में ही बांध का निर्माण करना उचित है। यदि हम ऐसी नदियों पर बांध का निर्माण कर दें जहां पर गर्मी के समय पानी नहीं होता हो या फिर ये नदियां सूख जाती हो, उस समय बांध बेकार हो जाता है। तो हम बड़ी नदियों में ही बांध का निर्माण करते हैं, क्योंकि इसकी लागत बहुत अधिक होती है और इन्हें बनाने के लिए ऐसी स्पेशल जगह का चयन करना होता है जहां आसपास आवास कम हो और जहां बांध का निर्माण होने से पारिस्थितिक तंत्र नष्ट ना हो। विद्युत स्रोत को प्राप्त करने वाला अगला स्रोत है विंड मिल, पवन चक्की, जो कि पवन ऊर्जा से चलती है। बच्चों, इस विंड मिल को आपने देखा होगा, एक ऊंची सी पोल होती है जिसमें पंखे की ब्लेड की तरह ब्लेड लगा होता है और यह ब्लेड हवा की सहायता से, पवन की सहायता से गोल-गोल घूमता है।
बच्चों ये बताओ, पवन कैसे चलती है या हवा कैसे उत्पन्न होती है? हम जानते हैं कि पूरे वातावरण में गैस है। जब किसी स्थान पर बहुत अधिक ताप बढ़ जाता है, उस जगह की गैस गर्म हो जाती है और गर्म होकर ऊपर की ओर उठने लगती है, तो उस जगह पर खाली स्थान बनने लगता है। जिस जगह की गैस ठंडी होती है, अब वह गैस इस खाली स्थान को भरने के लिए तेज गति करते हुए इस स्थान पर आती है और यही गैस जो तेजी से चल रही है ये हवा का रूप ले लेती है और इसीलिए हम कहते हैं विंड इज ब्लोइंग एयर और मूविंग एयर, यानी कि चलती हुई गैस हवा का निर्माण करती है और इस हवा में गति होती है, या यूँ कहें कि हवा की गतिज ऊर्जा होती है और इसी गतिज ऊर्जा के कारण इस पवन चक्की की ब्लेड गोल-गोल घूमने लगती है। पवन चक्की का ब्लेड एक शाफ्ट से जुड़ा होता है और यह शाफ्ट जुड़ा होता है टरबाइन से। जब यह ब्लेड गोल-गोल घूमता है तो इससे जुड़ा शाफ्ट भी घूमता है और यह टरबाइन को गोल-गोल घुमाता है और टरबाइन जुड़ा होता है इलेक्ट्रिकल जनरेटर से, जो कि इलेक्ट्रिकल जनरेटर के आर्मेचर को घुमाता है और इस प्रकार विद्युत ऊर्जा को प्राप्त किया जा सकता है। लेकिन इससे जो प्राप्त विद्युत ऊर्जा होती है उसका मान बहुत कम होता है, क्योंकि हम देखेंगे कि प-, पवन इतनी तेज नहीं होती है कि इस पंखे को बहुत तेजी से घुमा सके। तो जब पंखा धीरे घूमेगा तो टरबाइन भी धीरे घूमेगा और यूँ कहें तो जनरेटर का आर्मेचर भी ध-, धीरे घूमेगा, तो इससे उत्पन्न होने वाली विद्युत ऊर्जा का मान भी कम होगा। तो यहाँ पर हम इस्तेमाल करते हैं ट्रांसफार्मर का। ट्रांसफार्मर एक ऐसी युक्ति है जो विद्युत विभव के मान को बढ़ा भी सकती है और घटा भी सक-, सकती है। तो यहाँ पर हम स्टेप अप ट्रांसफार्मर का इस्तेमाल करते हैं जो कि विद्युत विभव के मान को बढ़ा देता है और इस प्रकार एक उच्च विभव की विद्युत ऊर्जा को प्राप्त किया जा सकता है और ये ऊर्जा संचित होती है पावर ग्रिड में और फिर इसका इस्तेमाल ट्रांसमिशन लाइन में भेजकर अलग-अलग उपकरणों में किया जाता है। तो इस प्रकार हमने देखा कि जो पवन चक्की है ये ऊर्जा का नवीकरणीय स्रोत है, क्योंकि पवन हम हमेशा प्राप्त कर सकते हैं। जब जब टेम्परेचर का डिफरेंस होगा स्थानों के बीच में, हवा चलेगी और हम इस हवा की सहायता से पवन चक्की को घुमाकर विद्युत ऊर्जा प्राप्त कर सकेंगे। पर इस पवन चक्की का एक ड्रॉबैक भी है। यह पवन चक्की उसी एरिया में लगाई जाती है जहां हवा तीव्र गति से चलती हो या जहां हवा हमेशा प्राप्त की जा सकती है। ऐसे स्थान पर जहां हमेशा हवा नहीं चलती हो, पवन चक्की को नहीं लगाया जा सकता। अब अगला ऊर्जा का परंपरागत स्रोत है बायोगैस, यानी कि जैव मात्रा। भारत एक कृषि प्रधान देश है। यहाँ पर कृषि के साथ-साथ पशुपालन भी किया जाता है। ग्रामीण क्षेत्र में हम जाएं तो यह दोनों काम एक साथ ही करते हैं। वो कृषि भी करते हैं, साथ-साथ पशुपालन भी करते हैं।
और ये ऊर्जा को प्राप्त करने के लिए जानवरों के और कृषि के अपशिष्ट पदार्थ पर भी निर्भर करते हैं। हम देखते हैं बच्चों कि ग्रामीण क्षेत्र में लोग आग जलाने के लिए लकड़ी का इस्तेमाल करते हैं और इन लकड़ियों को अच्छी तरह से जलाने के लिए ये जानवर के अपशिष्ट पदार्थ जैसे गोबर का भी इस्तेमाल करते हैं। जब आप ग्रामीण क्षेत्र में जाएंगे तो इस प्रकार आप देखेंगे कि ये ग्रामीण लोग गोबर को सुखाकर इस प्रकार छेना का या कंडे का निर्माण कर लेते हैं और छेना और कंडा की सहायता से ये लकड़ी को भी जलाते हैं। इस प्रकार के ईंधन में धुआं बहुत होता है जबकि ऊष्मा की मात्रा कम होती है। हालांकि ये इनका इस्तेमाल भोजन को पकाने के लिए करते हैं, पर जितनी ऊष्मा मिलनी चाहिए वह कम होती है जबकि धुआं की मात्रा बहुत अधिक होती है। तो इन परंपरागत तरीकों से जो ऊष्मा ऊर्जा को प्राप्त किया जा रहा है उसकी दक्षता को बढ़ाने के लिए यहाँ टेक्नोलॉजी का उपयोग करना आवश्यक है। लकड़ी को जब वायु की सीमित मात्रा में जलाया जाता है, यानी लिमिटेड ऑक्सीजन में जलाया जाता है, तो उसमें से जल और वाष्पशील पदार्थ बाहर आ जाते हैं और वहाँ बच जाता है चारकोल। चारकोल एक ऐसा पदार्थ है जो जलने पर धुआं नहीं देता और इसमें ऊष्मा की मात्रा भी अधिक होती। चारकोल एक ऐसा पदार्थ है जिसको जलाने से ज्वाला नहीं निकलती, यानी कि इसमें फ्लेम नहीं होता और इसीलिए चारकोल को जलाने से धुआं भी नहीं निकलता और इसकी ऊष्मा उत्पन्न करने की मात्रा अधिक होती है, या यूं कहो कि ये ऊष्मा दक्षता को बढ़ा देता है। तो इस प्रकार हम देखें कि टेक्नोलॉजी का उपयोग करके हम ऊष्मा प्राप्त करने की दक्षता को बढ़ा सकते हैं। बच्चों, बायोगैस प्लांट का नाम आपने सुना होगा। ये एक ऐसा संयंत्र होता है जिसमें कि बायोगैस उत्पन्न किया जाता है। पेड़ पौधों के अपशिष्ट पदार्थ, जानवरों के अपशिष्ट पदार्थ तथा मनुष्यों के अपशिष्ट पदार्थ को इस संयंत्र में कच्चा माल की तरह इस्तेमाल किया जाता है। जब गोबर, पादप अपशिष्ट यानी कि पौधों के वेस्ट प्रोडक्ट और मल को ऑक्सीजन की अनुपस्थिति में डिकम्पोज किया जाता है तो ये बायोगैस का निर्माण करते हैं। बायोगैस कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन सल्फाइड का मिश्रण होता है। बच्चों, ये क्वेश्चन एग्जाम में भी आता है कि बायोगैस किस किस का मिश्रण है, तो आप अच्छे से इसको याद कर लीजिए कि बायोगैस कार्बन डाइऑक्साइड, हाइड्रोजन और हाइड्रोजन सल्फाइड का मिश्रण होता है। आ, इस प्रकार की संरचना आप देख रहे हैं। बायोगैस संयंत्र का निर्माण करने के लिए ईंट की गुंबदनुमा दीवार बनाई जाती है।
इस गुंबद नुमा दीवार के अंदर यानी कि संरचना के अंदर गोबर के गाढ़े घोल के साथ-साथ मल तथा पौधों के अवशिष्ट पदार्थ भी डाल दिए जाते हैं और इनमें डाइजेस्टर डाला जाता है, एक संपाचित्र डाला जाता है। इस संयंत्र के अंदर कुछ ऐसे माइक्रो ऑर्गेनिज्म उपस्थित होते हैं जो कि ऑक्सीजन की उपस्थिति में गोबर का अपघटन कर देते हैं और इस प्रकार इनके अपघटन की क्रिया में बायोगैस निकलती है। इन गैसों को ऊपर चैम्बर में इकट्ठा किया जाता है, जिन्हें पाइप के जरिए अलग-अलग स्थानों में भेजा जाता है। इस बायोगैस में 75% मीथेन होता है और मीथेन एक ऐसा गैस है जो बिना धुएं के जलता है। तो इस बायोगैस का इस्तेमाल ऊष्मीय ऊर्जा प्राप्त करने के लिए किया जाता है। और इस प्रकार हम ग्रामीण क्षेत्र में जाकर देखेंगे तो, अ, बायोगैस प्लांट लगा होता है और इस बायोगैस प्लांट से पाइप निकली होती है और ये पाइप ग्रामीणों के घर तक पहुंचाई जाती है। इन पाइप से पहुंचा हुआ बायोगैस कुकिंग पर्पस से इस्तेमाल किया जाता है। जहां पर, अ, गैस स्टोव पहुंचाना मुश्किल होता है, वहां पे इस प्रकार बायोगैस प्लांट का निर्माण करके कुकिंग के पर्पस से इस्तेमाल किया जाता है। क्योंकि हम देख चुके हैं कि यदि हम लकड़ी या फिर गोबर के कंडे जलाते हैं तो उसमें बहुत अधिक धुआं होता है, जबकि हम बायोगैस का इस्तेमाल करें तो इसमें ऊष्मा की मात्रा अधिक होगी और धुआं कम होता है।